जिले भर में 27 फरवरी को आए तूफान, बारिश और ओलावृष्टि से फसलों को हुए नुकसान के मुआवजे की मांग जोर पकड़ने लगी है। शासन स्तर पर एक और जहां अमला खेतों में सर्वे के लिए पहुंच रहा है, तो वहीं दूसरी ओर किसान कलेक्ट्रेट का रुख कर रहे हैं। गुरुवार को भगवानपुरा ब्लॉक के करीब 1.5 दर्जन से अधिक गांव के किसान हाथों में खराब फसल लेकर कलेक्ट्रेट पहुंचे। गौरीधाम से प्रभारी रैली निकालकर नारेबाजी करते हुए कलेक्ट्रेट पहुंचे। किसानों ने परिसर में प्रवेश नहीं मिलने से नाराज होकर कलेक्ट्रेट के सामने गुजर रहे Indore रोड पर धरना प्रदर्शन किया। धरना प्रदर्शन से चक्का जाम की स्थिति निर्मित हो गई। दोनों ओर वाहनों की कतारें लग गई। कलेक्टर पहुंचे किसानों ने बताया कि हमारे गांव में हजारों एकड़ रकबे में लगी मक्का, गेहूं, चना फसल को नुकसान पहुंचा है। आज तक गांव में कोई अधिकारी जनप्रतिनिधि नहीं पहुंचा। हमारी मांग है कि प्रदेश सरकार अपने चुनावी वादे को पूरा कर 2700 रुपए प्रति क्विंटल की दर से गेहूं खरीदी करे और साथ ही खराब फसलों का पर्याप्त मुआवजा दे, अन्यथा आगामी दिनों में आंदोलन उग्र हो सकता है। खरगोन से हबीब आजाद की रिपोर्ट।
आए थे कलेक्टर महोदय के पास कि हमारे यहाँ उधर बारिश, गारे, पानी, हवा भयंकर चली, पत्थरे, मकान सब टूट चुके हैं। गेहूं, चना, मक्का और प्याज, ये जो भी कुछ बोई थी जिस किसानों ने, वो किसानों की सब फसलें नष्ट हो गई है। और हम कलेक्टर महोदय को हम विज्ञापन देने आए थे, पर हमको बाहरी गेट पर रोक के सभी किसानों को वापस आवेदन लेके रवाना कर दिया और कोई किसान को ना पानी पीने अंदर जाने दिया, ना किसी को अंदर होने दिया और सबको रवाना कर दिया, आश्वासन दे दिया। अगर 2 रोज तक ये मांग हमारी नहीं पूरी हुई, नहीं सरकार ने उस पर एक्शन लिया, तो हम सब हर गांव में हर पंचायत द्वारा चक्का जाम करेंगे। सादिक अली, गुलाम अली।
भगवानपुरा ब्लॉक के पूरे गांव में, भगवानपुरा तहसील के जितने भी किसान हैं वो यहाँ पे आए हैं और पूरे ओलावृष्टि हो गई, गेहूं फसल, चना, मक्का जो भी किसानों ने बोया था पूरा नष्ट हो गया। और हम यहाँ पे कलेक्टर ऑफिस आए हैं तो हमारे यहाँ कोई सुनवाई नहीं हुई और हमको यहाँ गेट के बाहर ही आश्वासन दे दिया। मैं बाड़ी पंचायत का उप सरपंच गौतम चौहान बोल रहा और ये मांग ये है हमारी कि हमारी फसलों का मुआवजा हमें उचित मूल्य में मिले।
क्या कर रहा है आप? क्या नाम है आपका?
गौतम चौहान।
है कि हमारे यहाँ ओलावृष्टि बहुत खतरनाक हुई है, साथ में आंधी चली है। ग्राम मदनी में 4-5 मकान धराशायी हो गए, एक ईंट भी नहीं बची है और एक बच्ची अभी 3 रोज से हॉस्पिटल में भर्ती है, उसकी आज तक न शासन न प्रशासन कोई खबर लेने गया है। वो बच्चे के पैर टूटे हुए हैं, कई जनहानि हुई है, मवेशी मर चुकी है, हमारी फसलें टोटल नष्ट हो चुकी है। एक फसल के 3 टुकड़े हो गए हैं। न तो पटवारी गया है, न तहसीलदार गया है, न प्रशासनिक अधिकारी गया है। और हमारी मांग है कलेक्टर महोदय से कि हमारी आवाज को भोपाल तक पहुंचाए और हमारी फसल का मुआवजा दिलवाए, उसका सर्वे करवाए।
क्या नाम है आपका?
मैं शिवभानु सिंह मंडलोई, ग्राम पेनपुर।